नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। Rajasthan में पीएम मोदी ने कांग्रेस पर चुन चुन कर किए वार, बोले तीनों राज्यों में आ रही बीजेपी सरकार, मथुरा के Braj Utsav में हुए शामिल। पीएम मोदी पर अपमानजनक टिप्पणी देकर बुरे फंसे Rahul Gandhi, अब चुनाव आयोग पहुंची बीजेपी, एक्शन की मांग हुई तेज। एलजी के इनकार के बाद चीफ सेक्रेटरी मामले में विजिलेंस मंत्री आतिशी ने सौंपी CM Kejriwal को सप्लीमेंट्री रिपोर्ट, जांच होने तक निलंबित करने की मांग। UP के बाद Bihar और कर्नाटक में Halal उत्पादों पर बैन की उठी मांग, बीजेपी नेताओं ने छेड़ा अभियान, Giriraj Singh ने CM Nitish को लिखा पत्र। पंजाब में कपूरथला के गुरुद्वारे में निहंग सिखों और पुलिस में झड़प, फायरिंग में एक जवान की मौत, तीन पुलिसकर्मी घायल। सबसे पहली खबर में बात पीएम मोदी की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Rajasthan के देवगढ़ में जमकर हुंकार भरी है। इस दौरान उन्होंने Rajasthan के मौजूदा सीएम अशोक गहलोत समेत कांग्रेस पार्टी पर जमकर निशाना साधा। साथ ही कहा कि भारतीय जनता पार्टी तीनों राज्यों Rajasthan, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में सरकार बनाने जा रही है। इस दौरान बोफोर्स से लेकर राजेश पायलट तक का जिक्र किया। आगे कहा कि बहुत ऐसे लोग हैं जो भाजपा की ताकत को जानते ही नहीं हैं। उनको लगता है कि मोदी को गाली दे दो तो उनकी गाड़ी चल जाएगी, लेकिन उनको पता नहीं है कि ये ऐसी पार्टी है जिसे कार्यकर्ताओं ने अपने खून पसीने से बनाया है। वहीं दूसरी तरफ भक्ति में सराबोर पीएम मोदी कान्हा की नगरी मथुरा पहुंच गए हैं। अलग अलग जगह पे पीएम मोदी का अलग अलग रूप देखने को मिलता है।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने जो आज कमाल किया वो ये कि कांग्रेस पार्टी के अंदर ही जो कह सकते हैं कि भाई चिंगारी लगा दी। कारण सारे लोग एक्सप्लेनेशन देने के लिए घूम रहे हैं। पायलट साहब को भी सामने आकर कहना पड़ा, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं। प्रधानमंत्री मोदी ने यह विवाद लाकर के खड़ा कर दिया कि जो गुर्जर समाज है उसके साथ हमेशा कांग्रेस पार्टी ने धोखा किया। उन्होंने सचिन पायलट के पिता राजेश पायलट के बारे में भी जो जिक्र किया उसको लेकर कांग्रेस पार्टी बिल्कुल ही सो कह सकते हैं कि वो क्या योजनाएं लेकर के आ रहे थे, किस चीज के लिए वोट मांग रहे थे, सारी चीजें भूल गए। प्रधानमंत्री ने क्या कह दिया उसके जवाब के पीछे ये लोग पड़े हुए हैं। और जब तक कांग्रेस पार्टी, चूंकि आज आखिरी दिन है प्रचार प्रसार का, बाकी सारे लोग मोदी साहब ने क्या कहा उसके पीछे पड़े रहे और प्रधानमंत्री मोदी ने आज एक नई जंग, एक नया आंदोलन उसकी शुरुआत कर दी। 22 तारीख को श्री राम जन्मभूमि मंदिर का उद्घाटन है और आज वो श्री कृष्ण जन्मभूमि स्थान जाकर एक ऐसे विवाद को जन्म दिया है जो अभी फिलहाल तो कोर्ट में है, लेकिन बहुत जल्द ये एक जन आंदोलन में तब्दील होने वाला है।
जी दूसरी खबर में बात Rahul Gandhi की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करने पर कांग्रेस नेता Rahul Gandhi मुश्किल में है। इस मामले को लेकर भाजपा ने चुनाव आयोग पहुंचकर शिकायत दर्ज करा दी है। इतना ही नहीं, भाजपा ने आयोग से कड़ी कार्रवाई की मांग भी की है। इसके साथ ही भाजपा ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पर भी उस बयान पर कार्रवाई की मांग की है जिसमें उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा था कि गुजरात के सीएम रहते हुए पीएम मोदी ने उनकी जाति को ओबीसी सूची में शामिल करा दिया था। अब मल्लिकार्जुन खड़गे और Rahul Gandhi फिर से दोनों की मुश्किलें बढ़ गई।
देखिए, मल्लिकार्जुन खड़गे बिल्कुल झूठ, एक ऐसा मन, इस उम्र के व्यक्ति को इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आजकल का जमाना अलग है, दो सेकंड में सारी चीजें गूगल पे। कांग्रेस पार्टी के वहां तो बीजेपी की सरकार भी नहीं थी 1994 में, जब वहां प्रधानमंत्री मोदी के कास्ट को ओबीसी के लिस्ट में चिन्हित किया गया। 2000 में जब वो मुख्यमंत्री भी नहीं थे, सारे जो लीगल पहलू हैं इसके वो कर दिया गया। केंद्र ने जो सूची तैयार की उसमें उसको 2002 में डाला गया। तो ये कह देना कि प्रधानमंत्री मोदी ने चुपके से अपने कास्ट को ओबीसी की लिस्ट में डाल दिया, अरे भाई तेली बिहार में हो, UP में हो, झारखंड में हो, मध्य प्रदेश में हो, छत्तीसगढ़ में हो, हर जगह ओबीसी में है। इतनी सी बात समझ में नहीं आती कांग्रेस पार्टी को। चले हैं एक्सरे कराने, जाति जनगणना कराने, और बेसिक चीजें इन लोगों को मालूम नहीं है और देश पे ये राज करना चाहते हैं। Rahul Gandhi, उसका क्या कहना है, पनौती के शब्द का मतलब मालूम नहीं होगा उनको, लेकिन उन्होंने इस्तेमाल कर लिया क्योंकि उनके जो ट्विटर गैंग जो है उनका वो इस्तेमाल करना उसने शुरू किया। अरे भाई, अगर प्रधानमंत्री मोदी की वजह से टीम इंडिया हार गई, ये कहां से ये लोग ऐसा अक्ल लेकर के आते हैं, ये समझ की बात कांग्रेस पार्टी करी। भाई क्यों चले गए मिलने के लिए? नहीं मिलने गए होते तो कहते कि देखो अपना चेहरा चमकाने के लिए गए, टीम हार गई तो कम से कम सांत्वना देने भी नहीं पहुंचे, जीत गई होती तो सारा क्रेडिट ले लिया होता। आज सामी का जवाब आ गया। सामी ने कहा कि बहुत अच्छा हुआ, हम लोग बड़े डिप्रेस थे, प्रधानमंत्री ने आकर के हम लोगों का हौसला जो है वो बढ़ाया है। तो आप इस तरह की सड़क छाप राजनीति करेंगे और ये सोचेंगे कि आप चुनाव जीत जाए, लोगों का भरोसा जीत जाए, ये बड़ा मुश्किल है। कांग्रेस पार्टी में कौन लोग इस तरह की स्ट्रेटजी बनाते हैं, ये समझ के बाहर है।
जी, इस खबर में बात आम आदमी पार्टी की बढ़ी बेचैनी की। आम आदमी पार्टी सरकार में विजिलेंस मंत्री आतिशी मार्लेना ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को 14 नवंबर को 650 पन्नों की प्राथमिक रिपोर्ट भेजकर चीफ सेक्रेटरी पर द्वारका एक्सप्रेसवे में महंगी जमीन बेचने का आरोप लगाया था। इसी मामले में आतिशी ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को एक सप्लीमेंट्री रिपोर्ट सौंपी है और जांच होने तक चीफ सेक्रेटरी को निलंबित करने की अब मांग कर दी है। इतनी बेचैनी क्यों है?
देखिए, ये आम आदमी पार्टी का दिमाग खराब हो गया है। ये जल्दी जल्दी रिपोर्ट दे रहे हैं, ये भी नहीं सोचा कि फैसला आया है दिल्ली हाई कोर्ट का। क्या फैसला आया है? ये जो सारी कहानी कि ये जो जमीन घोटाला हुआ, दाम ज्यादा पे किया गया, ये सारी कहानी शुरू हुई वो लायर वायर वामपंथियों वाला जो वेबसाइट है वहां की कहानी से। वहां के एक रिपोर्टर ने इस तरह का, वो भी क्या है सब केजरीवाल के चट्टे बट्टे कुछ भी छाप दो, इशू बनाना है तो आप पहले एक आर्टिकल छाप लो, उसके बाद राजनीति करेंगे, फिर रिपोर्ट तैयार करेंगे। तो चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार चले गए थे Delhi high court. Delhi high court में क्या हुआ है, ये रिपोर्ट दे रहे हैं एलजी को कि उसको खत्म किया जाए, और दिल्ली हाईकोर्ट ने फरमान दिया ये लायर वायर वेबसाइट वालों को कि तुमने झूठ का पुलिंदा छापा है। डिटेल्ड जजमेंट उसका आया, उसको कहा गया कि पहले तो आप इमीडिएटली जो आर्टिकल जिसके आधार पर यह सारा बवाल मचा है उसको जो है आप डिलीट मारो। तो जहां से कहानी शुरू हुई उसको ही हाईकोर्ट ने कह दिया कि ये झूठ का पुलिंदा है, फिर ये क्या रिपोर्ट दे रहे हो भाई? और उसमें यह भी कहा गया कि आतिशी मार्लेना जो बार बार ट्वीट कर रही थी इन सब चीजों का, ये एक्सफेसिया, ये गड़बड़ है।
ये हाईकोर्ट का फैसला आ गया कि जो आरोप लगाया जा रहा है और जो कनेक्शन जोड़ने की जो कोशिश की जा रही है वो सत्य से बिल्कुल परे है, ये झूठ का पुलिंदा है। तो आप रिपोर्ट देते रहो, टाइम बर्बाद करते रहो। दिल्ली में पानी नहीं मिल रहा लोगों को, दिल्ली में लोग सांस नहीं ले पा रहे हैं, दिल्ली में कोई काम नहीं हो पा रहा है, नरक बना करके रख दिया है दिल्ली को। उसके लिए इनके पास वक्त नहीं है, इनको राजनीति करनी है। किसी तरीके से नरेश कुमार को हटाने की मुहिम चला रहे हैं ताकि ये जो अभी आगे समन होगा, अभी शराब घोटाले में पूछताछ होगी, ये लोग जो जेल जाने वाले हैं और शीश महल में जो जांच रिपोर्ट नरेश कुमार ने तैयार की, ये सारी चीजें हैं। केजरीवाल अपने आप को बचाने के लिए पूरी सरकार, पूरा ताकत इसने झोंक दी है।
जी, अब बात हलाल सर्टिफिकेशन पर मचे बवाल की। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार की तरफ से राज्य में हलाल सर्टिफाइड उत्पादों की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया। वहीं इसके बाद अब Bihar and Karnataka में भी इसकी मांग उठी है। कर्नाटक में भाजपा के नेताओं ने भारत के सभी राज्यों में खाद्य पदार्थों, दवाओं और कॉस्मेटिक उत्पादों के हलाल सर्टिफिकेशन पर प्रतिबंध लगाने का आह्वान किया है। वहीं केंद्रीय मंत्री और बिहार के बेगूसराय से भाजपा सांसद Giriraj Singh ने राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखकर हलाल सर्टिफाइड प्रोडक्शन पर बैन लगाने की मांग की है। अब तो हलाल सर्टिफिकेशन पर बैन करने की मांग कर्नाटक और बिहार में भी शुरू हो।
हर जगह होना चाहिए भाई। ये जमीयत उलमा हिंद वाले कौन होते हैं किसी खाद्य पदार्थ के ऊपर सर्टिफिकेशन देने के लिए? हलाल हराम करना है आप मीट में करो, और हिंदुओं को हलाल खिलाने के लिए जबरदस्ती आप क्यों शॉप्स में, मॉल्स में आप वो सामान रखोगे? भाई चिप्स हलाल होगा हराम होगा, जो वेजिटेरियन खाना है उसमें भी हलाल हराम करोगे। और ये जो रैकेट चल रहा है, पैंतालीस हजार रुपए में एक कंपनी एक प्रोडक्ट के ऊपर वो लेती है सर्टिफिकेशन के लिए पैसा, और उसके लिए हलाल सर्टिफिकेशन इंस्पेक्टर भी अपॉइंट करना होता है। ये मौलवी मौलाना जमीयत उलमाए हिंद उनको देता है। ये पूरा एक रैकेट चल रहा है, ये हलाल जिहाद है। जो लोग इसके बारे में जानकारी नहीं रखते हैं उनको ये बातें बताइए। भाई जिसको हलाल खाना है खाइए भाई, कोई रोक नहीं है, लेकिन ये हिंदुओं के ऊपर, सिखों के ऊपर, क्रिश्चियंस के ऊपर ये क्यों लाद रहे हो भाई?
और सर्टिफिकेशन देना भी सरकार करेगी, मौलवी मौलाना करेंगे, जमीयत उलमा हिंद वाले लोग करेंगे और उसमें पैसे कमाएंगे। तो ये जो कुछ भी हो रहा है बहुत गलत हो रहा है। बीजेपी हो, कांग्रेस हो, हर पार्टी के जहां जहां जिसकी भी सरकार है, एक इलीगल काम चल रहा है। जब जमीयत उलमा हिंद के पास कोई अधिकार ही नहीं है कि वो सर्टिफिकेशन कर सकता है, तो वो सर्टिफिकेट क्यों दे रहा है? जमीयत उलमा हिंद में ये सर्टिफिकेट बांटने वाले लोगों को गिरफ्तार करके जेल के अंदर डालना चाहिए।
जी, आखिरी खबर में बात पंजाब में हुई गोलीबारी की। पंजाब के कपूरथला में एक पुलिस कांस्टेबल की गोली मारकर हत्या कर दी गई। पुलिस की टीम कपूरथला के गुरुद्वारा में निहंग सिखों के तरफ से किए गए कब्जे को खाली कराने के लिए पहुंची थी। इस दौरान पुलिस और निहंग सिखों में मुठभेड़ हुई, जिसके बाद कांस्टेबल की गोली मारकर हत्या कर दी गई। वहीं इस मुठभेड़ में तीन अन्य पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। किस तरीके की कानून व्यवस्था है?
कोई कानून व्यवस्था नहीं है। आम आदमी पार्टी जहां पर रहेगी ना कानून रहेगा ना व्यवस्था रहेगी, यहां सिर्फ राजनीति होगी। भाई अभी तक गिरफ्तार क्यों नहीं किए गए? जिस जगह से गोलियां चल रही थी उन लोगों को आपने चिन्हित किया नहीं किया, पकड़े गए नहीं पकड़े गए। यहां खुला खेल फर्रुखाबादी चल रहा है, बस इसलिए कि वोट बैंक पॉलिटिक्स जो है वो बिल्कुल आम आदमी पार्टी की चलती रहे। पहले खालिस्तानी कर रहे थे, अब निहंग कर रहे हैं, परसों कोई और करेगा। रोज खबर आ रही है कि पाकिस्तान से ड्रग्स आ रहा है, ड्रोन मारे जा रहे हैं। भाई इसकी चिंता कौन करेगा? लेकिन चिंता करने की कोई आवश्यकता इन लोगों को पड़े तब तो। इनका ध्यान तो कैसे चुनाव जीते, कैसे केजरीवाल को बचाएं, कैसे क्या करें। पूरे नॉर्थ इंडिया को पंजाब में जो है उसकी अव्यवस्था की वजह से ये पराली जलता रहा, गैस चैम्बर बन गई दिल्ली। कोई एक्शन आपने देखा कि पंजाब की सरकार ने ली हो? नहीं। क्यों? Vote bank politics. तो राजनीति बहुत ज्यादा सिर पे चढ़ गया है आम आदमी पार्टी के नेताओं को, इसकी सरकारों को। इसलिए ना कानून, ना व्यवस्था, ना कोई एडमिनिस्ट्रेशन, ना कोई विकास, कुछ नहीं होने वाला है इस तरह की सरकारों के तहत।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, Capital TV को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा।
हमारे छठ से और हमारे हट से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital tv पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।